हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे जो लर्निंग आउटकम्स गैप सामग्री है, उसमें कक्षा आठवीं गणित वर्कशीट क्रमांक सात, इसको हम हल करेंगे। चलिए तो देखते हैं परिमेय संख्याओं की पहचान करना, परिमेय संख्याओं की पहचान करना। अब हम इसको देखिए और हल करेंगे और समझेंगे। तो देखिए, वह संख्या जिसे p बटे क्यू के रूप में हम क्या करें, व्यक्त किया जा सके, तो वह परिमेय संख्या कहलाती है, जिसे हम अंश और हर के फॉर्म में लिख सकते हैं, अंश और हर के फॉर्म में लिख सकते हैं, वह परिमेय संख्या कहलाती है। अब यहाँ देखिए p और q क्या है, पूर्णांक है, p और q है जो पूर्णांक हैं, और यहाँ q बराबर नहीं जीरो की, q p बटे q के रूप में जिन्हें हम व्यक्त करें वह परिमेय संख्या कहलाती हैं। Q बराबर नहीं जीरो की, मतलब यहाँ हर में जीरो नहीं होना चाहिए, तो वह परिमेय संख्या कहलाती है। अब हम देखते हैं जो सभी पूर्णांक भिन्न और दशमलव संख्याएं परिमेय संख्या कहलाती हैं। सभी पूर्णांक, सभी पूर्णांक हैं जो और भिन्न, भिन्न मतलब जिन्हें हम भिन्न के रूप में p बटे क्यू के रूप में लिख दें तो वह परिमेय संख्या कहलाती हैं। और जो भी दशमलव में लिख जैसे शून्य दशमलव पाँच, तो यह भी परिमेय संख्या है। अब आगे उदाहरण दिए हुए हैं, जैसे तीन बटे चार, चार बटे पाँच, ऋण तीन बटे सात या शून्य दशमलव पाँच, ये सभी क्या हैं, परिमेय संख्याएं हैं। परिमेय संख्या है जो ऋणात्मक, धनात्मक और शून्य भी हो सकती हैं। परिमेय संख्या है जो ऋण में, प्लस में और माइनस जीरो भी हो सकती हैं। जैसे यहाँ आगे दिया हुआ है ऋण सात बटे आठ, चार बटे ऋण छः, प्लस में एक बटे दो और शून्य, ये हैं जो परिमेय संख्या हैं। अब हम देखते हैं जो परिमेय संख्या का न्यूनतम या निम्नतम रूप, परिमेय संख्या का न्यूनतम या निम्नतम रूप क्या है। तो उदाहरण में जो दिया हुआ है, जैसे उदाहरण दिया हुआ है एक चार बटे छः, क्या दिया है, चार बटे छः, इसको हम काट सकते हैं, दोनों से अंश और हर में दो का भाग जा रहा है, इसको हम काट सकते हैं। तो यही है कि जो परिमेय संख्या है उसका न्यूनतम, निम्नतम रूप क्या है। निम्नतम मतलब उससे छोटा कोई भी रूप ना हो। जैसे ये लिखा है चार बटे छः, चार बटे छः लिखा हुआ है, इसमें हम अंश में दो का भाग, भाग देख सकते हैं और हर में भी देख सकते हैं। अंश में जैसे दो दूनी चार कट जाएगा, हर में दो तीन छः, अब ये नहीं कटेगा, क्या हुआ, दो बटे जो तीन है वह अब नहीं कटेगा। ठीक है, अब हम देखते हैं तो यह है जो दो बटे तीन निम्नतम रूप है। इसी प्रकार से हम दस बटे पंद्रह है जो दस बटी पंद्रह, इसमें भी हम पाँच से काट सकते हैं। पाँच से पाँच दूनी दस और पाँच तीरी पंद्रह। अब ये नहीं कटेगा, जो दो बटी तीन बन गया है, अब यह नहीं कटेगा तो यह क्या होगा? निम्नतम रूप, परिमेय संख्या का यह निम्नतम रूप होगा। इसी प्रकार से अब हम देख सकते हैं जो हल करने का आगे प्रयास करेंगे। आगे देखना है, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं को उनके निम्नतम रूप में लिखिए। हमें क्या करना है, जो परिमेय संख्या दी हुई हैं उनको निम्नतम रूप में लिखना है। जैसे पहला क्वेश्चन है, क्या लिखा हुआ है? बारह बटे बीस, बारह बटे बीस, इसको हमें काटना है। ये इनकी गुणनखंड लिख दिए यहाँ पर, दो गुणे दो गुणे तीन, दो दूनी चार, चार तीरी बारह ही होंगी। ये गुणनखंड के रूप में समझने के लिए लिख दिए गए हैं। हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं, जैसे बारह बटे बीस लिखा हुआ है, इसको हम काटेंगे तो किस संख्या से भाग जा रहा है दोनों संख्याओं में? अंश ऊपर वाला क्या कहलाता है? अंश, और नीचे वाला क्या कहलाता है? हर, हर कहलाता है। हमें दोनों में भाग देना है। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, बारह बटे बीस लिखा हुआ है। दोनों का भाग देंगे तो दो से काटेंगे, दो दो ही छः बारह और दो दो ही दम बीस होता है। फिर से अब तीन, अब अभी भी दो से कट जाएगा, दो तीन छः और दो पंचे दस, क्या हुआ? तीन बटे पाँच, तीन बटे पाँच है जो इसका निम्नतम रूप होगा। तीन बटे पाँच है जो बारह बटे बीस का निम्नतम रूप होगा। अगला क्वेश्चन है चौबीस बटे क्या लिखा हुआ है? तीस। इसको हम गुणनखंड के रूप में लिख लिए, गुणनखंड के रूप में लिख लेते हैं। जैसे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन और नीचे लिखा है दो गुणे तीन गुणे पाँच। इनका हम आपस में गुणा करेंगे तो वही संख्या होती है। जैसे दो गुणे दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ तीरी चौबीस, आ गया चौबीस। यहाँ देखेंगे पाँच तीरी पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, आ गया तीस, तो वही लिखा हुआ है। इनको हम काट देंगे। जैसे नीचे से ये दो से ऊपर से दो कट जाएंगे, तीन से ये तीन कट जाएंगे, बाकी संख्या का गुणा कर देंगे तो दो दूनी चार ये लिख दिए और पाँच, पाँच की पाँच चौकी कितनी हो, तो निम्नतम रूप होगा जो चार बटे पाँच होगा। अब हम देखेंगे जो छः बटे अठारह है, हम डायरेक्ट भी काट सकते हैं। जैसे छः एकम छः, छः दूनी बारह, छः तीरी अठारह, तो एक बटे तीन निम्नतम रूप होगा। आगे की संख्या है जो बारह बटे बीस लिखा है, चार से काटेंगे, चार तीरी बारह, चार पंचे बीस, क्या आएगा? माइनस के तीन बटे पाँच। इसी प्रकार से जो निम्नलिखित निम्नलिखित समतुल्य दो परिमेय संख्या को लिखना है, दो परिमेय संख्या को क्या करना है, यहाँ पर लिखना है। जैसे देखिए तो क्वेश्चन है दो बटे तीन, क्या है दो बटे तीन, समतुल्य दो परिमेय संख्या को लिखना है। इसमें हम देखेंगे कि अंश और हर में समान संख्या से गुणा करके लिखना है। जैसे यहाँ लिखा है दो बटे दो का हमने गुणा किया, दो बटे तीन गुणे दो बटे दो, तो क्या आएगा, गुणा करेंगे तो इसका दो का दो में होगा तो क्या होगा चार, और यहाँ तीन दूनी छः, क्या होगा फिर चार बटे छः आंसर आएगा। अब यहाँ देखिए दो बटे तीन लिखा है, यहाँ समतुल्य भिन्न बनाएंगे तो तीन बटे तीन से गुणा किया, क्या हो जाएगा तीन दूनी छः और तीन तिरका नौ, छः बटे नौ हो जाएगा। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन यहाँ से हम हल करेंगे। एक बटे दो लिखा था, समतुल्य भिन्न बनाना है तो यहाँ एक बटे दो में हम दो बटे दो का गुणा करेंगे तो दो एकम दो और नीचे दो दूनी चार हो जाएगा, ये समतुल्य भिन्न बन गई। इसी प्रकार यहाँ, यहाँ से तीन बटे दो का गुणा करेंगे तो यह तीन एकम तीन और तीन दूनी छः, तीन बटे छः समतुल्य भिन्न बन गई। यहाँ देखिए दो बटे दो से गुणा करना है, यहाँ तीन बटे तीन से गुणा करना है। गुणा करेंगे तो दो दूनी चार माइनस की चार और यहाँ पाँच दूनी दस लिखेंगे, तो यहाँ पर दो तीन दूनी छः और पाँच तीन पंद्रह लिखेंगे। अगला है जो चौथा क्वेश्चन, यहाँ ऋण छः बटे दस है, गुणा दो बटे दो करेंगे तो छः दूनी बारह, ऋण की बारह और दस दूनी बीस, ऋण बारह बटे बीस आएगा समतुल्य भिन्न में। यहाँ ऋण छः बटे दस है और तीन बटे तीन से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, ऋण छः तीरी अठारह और यहाँ पर दस तिया तीस हो जाएगा, तो ऋण अठारह बटे तीस। अब हम अगला देखेंगे, अगली जो वर्कशीट है वर्कशीट आठ, इसमें क्या देखना है, परिमेय संख्या का संख्या रेखा पर प्रदर्शन। वर्कशीट आठ है, इसमें हमें देखना है जो परिमेय संख्या है इनको संख्या रेखा पर प्रदर्शन करना है। चलिए तो हम यहाँ देखते हैं। देखिए तीन बटे चार क्या लिखा हुआ है, तीन बटे चार का संख्या रेखा पर प्रदर्शन कीजिए। अब हमें इसको अच्छे से समझ लेना है, एक ही बार में समझ जाना है। देखिए कोई भी ये हो गई संख्या रेखा, इसके बीच में क्या होता है, जीरो होता है। इसकी दाईं तरफ है जो संख्याएं प्लस में होती हैं, एक दो तीन चार इस तरीके से, और इसके बाएं तरफ है जो संख्या माइनस में होती है, माइनस वन माइनस मतलब ऋण एक ऋण दो ऋण तीन ऋण चार, इस तरीके से ये बढ़ती जाती हैं। अब हमें व्यक्त करना है जो संख्या रेखा पर तीन बटे चार व्यक्त करना है। क्या करना है, तीन बटे चार। अब हम देखते हैं जो यह संख्या है जो तीन बटे चार, वह एक जीरो और एक के बीच होगी, क्योंकि चार का अंश में पूरी पूरी बार भाग नहीं जा रहा। यदि यहाँ ऐसा होता पाँच बटे चार होता तो यहाँ भाग देते जैसे पाँच में चार का, चार एकम चार, कितना बचा? एक। मतलब इसका ये होता कि एक के बाद और भी संख्या है। अब यहाँ देखिए, क्या तीन में चार का भाग जा रहा है? नहीं जा रहा। यहाँ जीरो लग जाएगा, दशमलव बन जाएगा। मतलब यह है कि यह संख्या है जो संख्या रेखा पर जीरो और एक के बीच होगी, जीरो और एक के बीच होगी। अब वही हमें बताना है। देखिए तो संख्या रेखा पर ये संख्या रेखा है, यहाँ देखिए यहाँ जीरो लिखा हुआ है और यहाँ एक लिखा हुआ है। इसके कितने हिस्से किए उन्होंने? चार हिस्से किए। देखिए ये जीरो, आपको समझाने की हम कोशिश कर रहे हैं। एक हिस्सा, दूसरा हिस्सा, ये तीसरा हिस्सा, ये चौथा हिस्सा, चार खंड हो गए। यहाँ पर जीरो से एक के बीच चार खंड। अब यहाँ व्यक्त क्या करना है, तीन बटे चार को व्यक्त करना है। तो यहाँ देखिए, यहाँ से एक बटे चार ए होगा, दो बटे चार ए होगा, तीन बटे चार ए होगा और चार बटे चार यहाँ लिखेंगे। इसका मतलब क्या होता है, चार से चार कट जाएंगे, मतलब एक, तो ये एक लिख दिया। अब हमें क्या व्यक्त करना है कि तीन बटे चार, तीन बटे चार क्या है, ये है। तो यहाँ हमें टिक करना है, संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना है, दर्शाना है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन को हम समझेंगे। तो देखिए ऋण तीन बटे पाँच क्या है, ऋण तीन बटे पाँच को हमें संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना है। देखिए तो अभी हमने बताया था जो संख्या रेखा है बीच में क्या होता है, जीरो होता है। इस साइड है जो प्लस में संख्याएं होती हैं एक दो तीन चार इस तरीके से, और इस साइड है जो बाएं तरफ है माइनस में ऋण में संख्याएं होती हैं, ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन। अब हमें क्या व्यक्त करना है, ऋण तीन बटे पाँच को व्यक्त करना है। हम सबसे पहले देखेंगे कि यह कहाँ पर स्थित होगी। ऋण तीन बटे पाँच, तीन कैसा है, हर से छोटा है। इसका मतलब यही आ रहा है कि यह जीरो और ऋण एक के बीच होगा। जीरो और ऋण एक के बीच क्यों, क्योंकि यहाँ पर ऋण में संख्या है तो बाईं तरफ स्थित होगी। अब हमें यहाँ देखना है। देखिए तो संख्या रेखा पर प्रदर्शित करेंगे, बीच में क्या होगा, जीरो। यह ऋण में है तो ऋण वाली की, ऋण वाली संख्या में, ऋण वाली संख्या में स्थित होगा। सबसे पहले हम संख्या रेखा बनाएंगे, बीच में होगा जीरो, यहाँ मानेंगे समझने के लिए एक, ऋण एक। हमें पता है कि यह जीरो और ऋण एक के बीच स्थित होगी। इसके कितने भाग करने हैं, पांच भाग करने हैं। इसके हम पांच भाग करेंगे, एक दो तीन चार और पाँच। हो गए भाग, एक भाग, दो भाग, तीन भाग, चार भाग और पाँच भाग। हमें ऋण तीन बटे पाँच को व्यक्त करना है। इनको हम लिखेंगे जैसे यहाँ ऋण एक बटे पाँच, ऋण दो बटे पाँच, ऋण तीन बटे पाँच, ऋण चार बटे पाँच और ऋण पाँच बटे पाँच, मतलब एक आएगा। अब व्यक्त क्या करना है कि ऋण तीन बटे पाँच, तो ऋण तीन बटे पाँच कहाँ है, ये है ऋण तीन बटे पाँच। यहाँ हम संख्या रेखा पर यह प्रदर्शित कर देंगे। अब हम अगला क्वेश्चन करेंगे। चलिए तो हम अगला क्वेश्चन करते हैं।
प्रयास कीजिए, निम्नलिखित परिमेय संख्या को संख्या रेखा पर निरूपित कीजिए। जो परिमेय संख्या है उनको हमें संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना है। जैसे तीन बटे पाँच, तीन बटे पाँच को हम संख्या रेखा पर प्रदर्शित करेंगे। तीन बटे पाँच नीचे की संख्या से ऊपर की संख्या छोटी है, नीचे की संख्या है जो ऊपर की संख्या से कैसी है, बड़ी है, मतलब जीरो और एक के बीच स्थित होगी। संख्या कैसी है, प्लस में, तो यह धन वाली संख्याओं में प्रदर्शित होगी, जैसे जीरो और एक के बीच होगा। नीचे के कितने भाग करने हैं, इसके पांच भाग करेंगे, तो इसके हमने पांच भाग किए, एक भाग, दूसरा भाग, तीसरा भाग, चौथा भाग और ये पांचवा भाग। तीन बटे पाँच दर्शाना है, हम इसको तीन बटे पाँच दर्शा देंगे। ये है इसका तीन बटे पाँच, संख्या रेखा पर हम प्रदर्शित करेंगे। अगला है जो ऋण पाँच बटे आठ, कितने भाग करने हैं, आठ भागों में बांटना है। दर्शाना क्या है, ऋण पाँच बटे आठ, कहाँ पर है ऋण पाँच बटे आठ, एक दो तीन चार पाँच, ये होगा ऋण पाँच बटे आठ। अगली जो परिमेय संख्या है कितनी दी हुई है, दो बटे सात, कितनी दी हुई है, दो बटे सात। इसके सात भाग करेंगे और हमें दर्शाना क्या है, दो बटे सात ए होगा। ठीक है, आपको समझ में आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों तक वीडियो शेयर भी कर दें। अगली वर्कशीट है वर्कशीट क्रमांक नौ, वर्कशीट क्रमांक नौ। अब हम इसको देखेंगे। वर्कशीट है जो, इसको हम हल करेंगे। वर्कशीट में क्या दिया हुआ है, जो समान हर वाली परिमेय संख्याओं में जोड़ एवं घटाव, जो जिनके हर समान हो, हर मतलब हर एक से हो, तो उनका उनमें हमें क्या करना है, जोड़ व घटाना करना है। चलिए तो हम प्रयास करते हैं, प्रयास करेंगे। पहला क्वेश्चन है चार बटे पाँच, क्या है, चार बटे पाँच प्लस तीन बटे पाँच, चार बटे पाँच धन तीन बटे पाँच, प्लस मतलब जोड़ना है। हम कैसे जोड़ेंगे इनको, देखिए तो आप समझने की कोशिश करिएगा। हमने यहाँ लिखा चार बटे पाँच धन तीन बटे पाँच। अब हर का हमें क्या लेना है, एलसीएम। संख्या जब एक सी हो तो एलसीएम वही संख्या होती है। तो देखिए एलसीएम क्या आएगा, पाँच। हम नीचे वाली संख्या का क्या देंगे, भाग, जो भागफल आएगा उसका हम अंश में क्या करेंगे, गुणा। आप समझेंगे पाँच एकम पाँच, कितनी बार गया, एक बार, एक का अंश में गुणा करेंगे तो क्या आएगा, चार एकम चार, और प्लस लगाया, पाँच का इसमें भाग देंगे तो क्या आएगा, एक, पाँच एकम पाँच, आया क्या, एक, एक का हम अंश में गुणा करेंगे तो क्या आएगा, तीन एकम तीन, चार तीन क्या होंगे, सात, सात बटे पाँच, ये हमने जोड़ दिया, क्या, सात बटे पाँच उत्तर आया। ये देखिए यहाँ पर हल करके दिया हुआ है सात बटे पाँच। अब हम इनका प्रयास करेंगे। देखिए तो दूसरा क्वेश्चन है दो बटे चार लिखा हुआ है, वहाँ पर तीन बटे चार लिखा हुआ है। हम एलसीएम लेंगे तो वही संख्या आएगी। अब यहाँ जो अंक हैं वो ज्यों की त्यों रहेंगे, क्योंकि चार का भाग जाएगा एक बार जाएगा, एक के ऊपर गुणा करेंगे वही संख्या दो प्लस चार का भाग एक बार, एक का तीन में गुणा वही संख्या, क्या आएगा? पाँच बटे चार आएगा। ये लिखा उत्तर यहाँ पर। अगला है जो यहाँ पर देखिए अठारह बटे तीस है, प्लस करना है सत्रह बटे तीस, एलसीएम आएगा तीस, यहाँ पर जोड़ेंगे तो क्या आएगा? अठारह धन सत्रह जोड़ेंगे पैंतीस बटे तीस। इनको हम काट देंगे, किससे कटेगा? पाँच से कटेगा, पाँच सात पैंतीस और पाँच छक्का तीस, क्या आएगा? सात बटे छः आएगा। चौथा क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन है क्या दिया हुआ है? पैंतालीस बटे सौ माइनस घटाना है पंद्रह बटे सौ। कुछ नहीं करना है, ज्यों कहते हैं जैसे हम जोड़ना में करते थे वैसे ही घटाना में करेंगे। पैंतालीस बटे क्या दिया हुआ है? सौ दिया हुआ है, यहाँ घटाना है पंद्रह बटे सौ। हम एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा? सौ ही आएगा। अब देखिए सौ का भाग देंगे एक आएगा, एक का अंश में गुणा करना है पैंतालीस, ऋण पंद्रह आएंगे यहाँ पर, क्यों? पंद्रह सौ का भाग देंगे तो सौ का भाग सौ में जाएगा, एक बार जाएगा, एक का अंश में गुणा करेंगे तो पंद्रह, इनको पैंतालीस को पंद्रह घटाएंगे तो क्या बचेगा? तीस, तीस बटे सौ, जीरो से जीरो काटेंगे तीन बटे दस, क्या आएगा? तीन बटे दस यहाँ उत्तर आएगा। पांचवा इसको घटाना है, क्या होगा? ऋण, ऋण दो बटे आठ दिया हुआ है और ऋण की तीन बटे आठ घटाना है, ऋण ऋण का यहाँ ऋण होगा तो क्या होगा? दो ऋण दो और ऋण तीन जुड़ जाएंगे, ऋण की पाँच बटे आठ होगा। अब देखते हैं जो छठवां क्वेश्चन है, इसमें दिया हुआ है ऋण एक बटे सात धन दो बटे सात, इसको हम करेंगे तो एलसीएम सात ही आएगा, यहाँ अंश की संख्या ज्यों की त्यों रहेगी, ऋण एक धन ऋण दो। अब इनको हम हल करेंगे, कैसे हल करेंगे देखिए तो कि ऋण एक है और धन दो है, क्या होगा? असमान चिन्हों में घटाना। हम आपको पहले से ही बता रहे हैं कि असमान चिन्ह आ जाए तो क्या होता है? घटाना होता है, और समान चिन्हों में जोड़ना होता है। घटा देंगे तो बड़ी संख्या से घटाना है और बड़ी का ही चिन्ह लगाना है। बड़ी संख्या क्या है यहाँ पर? दो है, दो में से एक जाएगा, क्या बचेगा? एक, प्लस का एक बचेगा, एक बटे सात। प्रश्न क्रमांक हम सातवां इसको हल करेंगे। नौ बटे क्या दिया हुआ है? नौ बटे चार दिया हुआ है, माइनस क्या है? सात बटे चार। हम इसको घटाएंगे, क्या हो जाएगा? नौ में से सात जाएंगे, क्या बचेगा? दो, दो बटे चार, दो से नीचे कट जाएगा, दो से कट जाएगा, दो एकम दो और दो दूनी चार, क्या बचेगा? एक बटे दो। अब है जो आठवां, आठवां प्रश्न है, इसको भी हम घटाएंगे, एलसीएम आएगा तेरह, इसको हल करेंगे तो ऋण तीन और ऋण चार, समान चिन्हों में क्या होता है? जोड़ना, असमान चिन्हों में क्या होता है? घटाना। यहाँ देखिए असमान चिन्हों में क्या होता है? असमान मतलब अलग अलग, एक धन का एक ऋण का, इसमें करते हैं हम घटाना, क्या करते हैं? घटाना। और जो समान चिन्ह आ जाए, समान चिन्ह, इनमें क्या करती हैं हम? जोड़ना। क्या करते हैं? जोड़ना। आपको ये ध्यान रखना है। असमान चिन्ह आ जाए, अलग अलग आ जाए, प्लस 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 और ऋण आ जाए तो वह करते हैं घटाना। और समान चिन्ह आ जाए, जैसे धन और धन तो करते हैं जोड़ना, ऋण और ऋण तो करते हैं जोड़ना। इस तरीके से हम हल करते हैं। अब देखिए हम आगे की ओर क्वेश्चन बढ़ते हैं। प्रश्न पहला दिया हुआ है इसमें, हम इसको ध्यान से पढ़ेंगे और क्वेश्चन को हल करने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है, एक चावल से भरे ड्रम का भार एक सौ साठ बटी चार किलोग्राम है और खाली ड्रम का जो भार है पचपन बटे चार किलोग्राम है। देखिए चावल से भरा ड्रम है, उसका भार जो भार है, वजन है 160 किलोग्राम है और जो खाली ड्रम है पचपन बटे चार किलोग्राम है। तो हमें बताना है चावल का भार क्या होगा। कैसे बताएंगे हम? जो भरा हुआ ड्रम है उसमें से हम ड्रम अकेला का जो वजन है वह हम घटा देंगे। तो देखिए एक सौ साठ बटे चार माइनस पचपन बटे चार, इसको हम हल करेंगे। देखिए तो हल कैसे होगा, ये हल हल करने का प्रयास करते हैं। एक सौ साठ बटे में है चार, माइनस है कितनी, पचपन बटे चार। क्या लेंगे? एलसीएम। एलसीएम लेंगे, वही संख्या आएगी, समान संख्या है तो एलसीएम चार आएगा। चार का इसमें हम भाग देंगे, एक बार जाएगा, एक का ऊपर गुणा करना है, वही संख्या होगी, ऋण लगाया। चार का नीचे भाग जाएगा, एक बार जाएगा, एक का ऊपर गुणा करेंगे पचपन, वही संख्या होगी। एक सौ साठ में से हम पचपन घटाएंगे, क्या बचेगा? एक सौ साठ में से पचपन घटाएंगे, एक सौ पाँच बचेगा। नीचे ज्यों की त्यों संख्या चार ही लिखेंगे। ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्या होगा आंसर? एक सौ पाँच बटे चार किलोग्राम का वजन होगा चावल का। अब देखते हैं जो प्रश्न क्रमांक दूसरा है, कौन सा है प्रश्न क्रमांक दूसरा? एक ग्यारह मीटर, जो ग्यारह मीटर क्या है, रस लंबी रस्सी है, उसमें से तेरह बटे पाँच और सत्रह बटे पाँच माप के टुकड़े काट लिए जाते हैं। अब जो रस्सी बची हुई है उसकी लंबाई हमें ज्ञात करना है। कैसे ज्ञात करेंगे? इसको घटा देंगे। ग्यारह मीटर की हमारी कुल लंबी रस्सी थी, इसमें से जो टुकड़े किए हुए हैं तेरह बटे पाँच की और सत्रह बटे पाँच की माप के हमने टुकड़े किए हैं। अब हम देखते हैं जो कुल रस्सी है, कुल रस्सी कितनी है? ग्यारह मीटर की लंबी रस्सी है। टुकड़े कितने कितने किए? तेरह बटे पाँच और सत्रह बटे पाँच। इन टोटल को हम घटाएंगे तो ग्यारह में से एक घटा दिए, घटाने मतलब ऋण घटाए। चलिए तो इसको हमने एलसीएम लिया, यहाँ पर पाँच आएगा वही संख्या, और ऊपर ज्यों की त्यों फिर जुड़ जाएंगे। सत्रह और तेरह जोड़ेंगे तो कितना होगा? तीस। अब ग्यारह में से ग्यारह बटे एक कुछ नहीं तो एक मानेंगे, ऋण के तीस बटे पाँच करेंगे। अब यहाँ हम घटाएंगे, देखिए तो ग्यारह बटे एक ऋण तीस बटे क्या है पाँच। एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा? पाँच ही आएगा।
एक का इसमें भाग देंगे, कितनी बार जाएगा? पाँच बार। एक का पाँच में भाग देंगे, पाँच बार जाएगा, पाँच का ऊपर गुणा करेंगे तो क्या आएगा? पचपन। ऋण ऋण था सो ऋण ऋण लगाया। यहाँ देखिए पाँच का पाँच में भाग जाएगा, कितनी बार जाएगा? एक बार। एक का ऊपर गुणा करेंगे तो क्या आएगा? तीस। अब देखिए पचपन में से तीस को घटाएँगे तो क्या बचेगा? पचपन में से तीस को घटाएँगे तो बचेगा पच्चीस। पच्चीस बटे पाँच। हम पाँच से काटेंगे, पाँच एक हम पाँच और पचम पच्चीस। उत्तर क्या आएगा? पाँच। क्या होगा? पाँच मीटर है जो पाँच मीटर रस्सी बची हुई है। कितनी? पाँच मीटर है जो रस्सी बची हुई है। अब हम अगला अगला करेंगे जो अगली वर्कशीट है, वर्कशीट क्रमांक दस, इसको हम हल करेंगे। देखिए तो वर्कशीट क्रमांक दस है, इसमें क्या दिया हुआ है? असमान हर वाली, अभी देखा था हमने समान हर वाली, अब देखा है असमान हर वाली परिमेय संख्याओं में जोड़ एवं घटाना। असमान हर वाली परिमेय संख्याओं में जोड़ एवं घटाना। चलिए तो हम इसको देखेंगे। अब देखिए परिमेय संख्याओं में जोड़ एवं घटाना अलग अलग हर वाली, पहले देख चुके असमान हर वाली। अब जो उदाहरण दिया हुआ है उसको हम समझने का प्रयास करते हैं। तो दिया है ऋण सात बटे पाँच, ऋण सात बटे पाँच और ऋण दो बटे तीन, इनको हमें जोड़ना है। कैसे जोड़ेंगे? आपको कुछ नहीं करना, आप ध्यान से देखिए और समझने का प्रयास कीजिए। देखिए तो क्या दिया हुआ है, ऋण सात बटे पाँच जोड़ना है तो प्लस का हम चिन्ह लगाएँगे, ऋण दो बटे तीन। अब देखिए नीचे वाली हर, हर का हम क्या लेंगे? एलसीएम, लघुत्तम समावर्तक लेंगे। कैसे निकाला जाता है? जब अलग अलग संख्याएँ दी दी हुई हों तो हम उनका गुणा कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर पाँच और तीन है तो एलसीएम यहाँ क्या आएगा? पंद्रह, एलसीएम पंद्रह आएगा। अब देखिए पाँच का हम नीचे भाग देंगे एलसीएम में तो पाँच का पंद्रह में भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा? तीन बार जाएगा। पाँच तीरी पंद्रह, तीन आएगा, तीन आया, तीन का ऊपर गुणा करेंगे तो सात तीरी क्या होंगे? इक्कीस, ऋण इक्कीस ज्यों की त्यों। यहाँ लिख दिए, धन लगा तो धन लगाया, तीन का हम यहाँ भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा? तीन का भाग पंद्रह में देंगे तो पाँच बार जाएगा। पाँच का, पाँच का ऊपर हम अंश में गुणा करेंगे तो कितने होंगे? ऋण के दस, पाँच दूनी दस, क्या होगा? ऋण दस होगा। यहाँ पर ऋण दस, धन नहीं लगाना, यहाँ ऋण लगाना क्योंकि ऋण दोनों संख्याएँ ऋण में है। तो क्या होगा यहाँ पर? दोबारा से देखते हैं, ऋण सात बटे पाँच और यहाँ पर ऋण दो बटे तीन, जोड़ना है तो चिन्ह पलट जाएगा। जैसे यहाँ प्लस प्लस का क्या होगा? ऋण हो जाएगा। यहाँ पंद्रह था, पाँच का भाग देंगे तीन बार जाएगा, तीन का ऊपर गुणा करेंगे ऋण की इक्कीस, ऋण लगाया, तीन का पाँच पंद्रह में भाग जाएगा तो क्या होगा? पाँच बार जाएगा और यहाँ ऊपर दस आ जाएँगे, गुणा होगा तो।
अब समान चिन्हों में हम देख चुके हैं क्या होता है, समान चिन्हों में जोड़ना होता है। यदि यहाँ पर अलग अलग चिन्ह होते, एक धन का और एक ऋण का, तो यहाँ घटाना होता, लेकिन यहाँ चिन्ह कैसे हैं, एक से हैं, तो हम इनको जोड़ेंगे। इक्कीस में दस जोड़ेंगे तो क्या होगा, इकतीस, इकतीस और वो भी ऋण के ही रहेंगे, ऋण इकतीस बटे पंद्रह, ये हमारा उत्तर होगा। अब हम क्वेश्चन को हल करने का प्रयास करते हैं। क्वेश्चन है जो इनको हम हल करने का प्रयास करते हैं। देखिए तो जो क्वेश्चन है पहला क्या दिया हुआ है, ऋण नौ बटे दस धन बाईस बटे पंद्रह, ऋण नौ बटे दस धन बाईस बटे पंद्रह, इनको हम हल करते हैं। देखिए तो नौ बटे ऋण नौ बटे क्या हुआ है, दस दिया हुआ है और धन बाईस बटे है जो पंद्रह, इनको हम हल करेंगे। एलसीएम लघुत्तम समापवर्तक कितना आएगा, दस और पंद्रह का एलसीएम आएगा तीस। कैसे निकालते हैं, देखिए यहाँ पर दस और पंद्रह का एलसीएम निकालना है, यहाँ पर क्या करना है, भाग देंगे, यहाँ पर हम दो का भाग देंगे, तो दो का भाग दो का नहीं जा रहा है, हमें भाग जब देना है जब दोनों संख्या में किसी संख्या का भाग जाए, तो दोनों संख्या में जो भाग है वो किसका जाएगा, पाँच का जाएगा। किसका जाएगा, पाँच का। देखिए तो यहाँ दस है और पंद्रह, भाग देंगे पाँच का, पाँच दूनी दस और पाँच तीरी पंद्रह। अब यहाँ कोई भी संख्या का भाग नहीं जा रहा है तो यहाँ हम इनका गुणा कर लेंगे, पाँच दूनी दस और पाँच तीरी पंद्रह। चलिए तो हम गुणा करते हैं, कितना आएगा, तीस आएगा। कितना आएगा, तीस, एलसीएम आएगा तीस। अब देखिए दस का इसमें हम भाग देंगे, तीन बार जाएगा, तीन का ऊपर गुणा करना क्या आएगा, सत्ताईस। पंद्रह का दो में जाएगा, दो का ऊपर गुणा करेंगे चवालीस आएगा। सत्ताईस ऋण के धन की चवालीस, आसमान चिन्ह आ गई, यहाँ पर क्या आ गई, आसमान चिन्ह। आसमान चिन्हों में क्या होता है, घटाना, तो सत्ताईस में चवालीस में से सत्ताईस जाएगा, बड़ी संख्या में से घटाना है, किससे घटाना है, बड़ी संख्या में से, और बड़ी का ही चिन्ह लगाना है। चवालीस में से सत्ताईस जाएगा तो क्या बचेगा, सत्रह, हर ज्यों का त्यों तीस आएगा। क्या होगा, सत्रह बटे तीस हमारा उत्तर होगा। प्रश्न क्रमांक दूसरा, प्रश्न क्रमांक जो दूसरा है देखिए तो इसमें संख्या दी हुई है ऋण तीन बटे दो धन के एक बटे दो, इनको क्या करना है, जोड़ना है। जोड़िए तो एलसीएम लघुत्तम समापवर्तक आएगा दो, दो का हम भाग देंगे एक आएगा, एक का ऊपर गुणा वही संख्या आएगी, धन लगाया धन लगा, दो का हम भाग देंगे क्या आएगा, दो एकम दो, एक आएगा एक का ऊपर। अब देखिए यहाँ पर हैं जो चिन्ह कैसे आ रहे, आसमान आ रहे हैं, चिन्ह है जो आसमान है, आसमान चिन्हों में क्या होता है, घटाना। किससे घटा थी, बड़ी संख्या से। यहाँ देखिए ऋण तीन है और एक है, बड़ी कौन है, ऋण तीन है, ऋण तीन में से एक जाएगा क्या बचेगा, दो बचेंगे, वो भी ऋण का, बड़ी संख्या में जो चिन्ह है वही लगाना है। तीन में कौन सा चिन्ह था, ऋण का, सो हमने ऋण लगा दिया, और नीचे की संख्या ज्यों की त्यों। अब ये देखिए दो से कट जाएंगे, दो एकम दो और दो एकम दो, क्या बचा, एक बचा, चिन्ह कौन सा लगेगा, ऋण का, ऋण एक, ये हमारा आंसर होगा। प्रश्न क्रमांक तीसरा क्या क्या दिया हुआ है, देखिए चार बटे पाँच है, धन के क्या है, पाँच बटे छः हैं। अब देखिए हमने क्या देखा था, यदि ये कटे ना, संख्या कटे ना तो हम इनका आपस में गुणा कर लेते हैं, वही एलसीएम होता है। देखिए चार बटे पाँच है जो धन में है पाँच बटे छः, कट तो नहीं रहा तो एलसीएम क्या होगा, छः पंचे तीस, इनका गुणा करेंगे तो छः पंचे तीस होगा। हम हर बार बता रहे हैं कि हर का क्या देना है, भाग देना है। इसमें भाग देंगे, पाँच का तीस में भाग देंगे कितनी बार जाएगा, पाँच का तीस में भाग जाएगा, पाँच छक्का तीस, छः बार जाएगा। छः का क्या करना है, फिर अंश में गुणा करना है। छः का अंश में गुणा करेंगे तो क्या आएगा, छः चौकी चौबीस आएगा। ये धन लगा सो हमने धन लगा दिया। अब छः का भाग फिर देंगे यहाँ पर कितनी बार जाएगा, छः पंचे तीस, पाँच बार जाएगा। पाँच का यहाँ ऊपर गुणा करना है, पाँच का ऊपर गुणा करेंगे तो क्या आएगा, पच्चीस आएगा। बस यहाँ हमें जोड़ देना है। जोड़ेंगे कैसे, चौबीस और पच्चीस जोड़ेंगे तो क्या होगा, उनचास होगा। क्या होगा, उनचास बटे में तीस ज्यों के त्यों, ये हमारा उत्तर हो जाएगा, सिंपल सा। अब हम अगला देखते हैं, सात बटे चौबीस क्या दिया हुआ है, सात बटे चौबीस ऋण सत्रह बटे छत्तीस। यहाँ देखिए स्टार्ट से हल करते हैं, सात बटे चौबीस दिया हुआ है, ऋण लगा हुआ है, सत्रह बटे छत्तीस दिया हुआ है। अब हम इसका एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम कैसे निकलेगा, हम यहाँ देखते हैं निकाल के, चौबीस और क्या दिया हुआ है, छत्तीस। देखिए तो एलसीएम दोनों संख्या में किस संख्या का भाग जा रहा है वो हमें देखना है। दोनों संख्या में है जो चौबीस और छत्तीस का क्या निकालना था, हमें एलसीएम निकालना था। दोनों संख्या में किस संख्या का भाग जा रहा है, बारह का जा रहा है। किसका, बारह का। तो देखिए बारह, बारह दूनी चौबीस और बारह अट्ठी छत्तीस। अब तो नहीं जा रहा है इनका भाग, नहीं जा रहा तो हम इनका गुणा करेंगे। बारह दूनी चौबीस और चौबीस तिया कितने होते हैं, बहत्तर होते हैं। तो एलसीएम क्या आएगा, बहत्तर आएगा। चलिए तो हम इसको हल करते हैं। एलसीएम आ गया हमारा बहत्तर, एलसीएम बहत्तर। अब ये देखिए चौबीस का इसमें भाग देंगे कितनी बार जाएगा, तीन बार जाएगा। तीन का ऊपर गुणा करेंगे तो क्या आएगा, इक्कीस। ऋण लगा दूँ, हमने ऋण लगा दिया। छत्तीस का हम भाग देंगे बहत्तर में तो क्या आएगा, यहाँ बहत्तर होगा, दो बार जाएगा, दो का ऊपर कर गुणा करेंगे तो चौंतीस आ जाएगा। ये देखिए ये लिखा हुआ है इक्कीस माइनस चौंतीस, इक्कीस माइनस चौंतीस बटे बहत्तर। इसको हम हल करेंगे। बड़ी संख्या क्या है, हम देखा था आसमान चिन्हों में क्या होता है, घटाना होता है, आसमान चिन्हों में घटाना होता है। तो चौंतीस बड़ी है, चौंतीस में से इक्कीस जाएंगे क्या बचेगा, तेरह, बहत्तर ज्यों की त्यों, ये हमारा उत्तर हो जाएगा। पांचवा है जो, अब इसको हम जल्दी जल्दी करने का प्रयास करते हैं। एक बटे दो माइनस चार बटे तीन है, एक बटे दो माइनस चार बटे तीन, एलसीएम जब कटे ना तो एलसीएम में गुणा करना है, तीन दूनी छः आ जाएगा। अब यहाँ दो का छः में भाग देंगे तो तीन बार जाएगा, तीन का ऊपर गुणा तीन ही रहेगा। तीन का छः में भाग देंगे दो बार जाएगा, दो का अंश में गुणा करेंगे तो चार दूनी आठ आएगा। असमान चिन्हों में क्या करना है, घटाना होता है। देखिए तो बड़ी संख्या कौन है, ऋण आठ। ऋण आठ में से तीन को हम घटाएंगे तो क्या बचेगा, ऋण के पाँच। हर में ज्यों का त्यों छः ही लिखेंगे तो उत्तर क्या होगा, ऋण पाँच बटे छः। चलिए तो अब हम प्रश्न क्रमांक छठवां हल करते हैं। प्रश्न क्रमांक छठवां, इसको हमें हल करना है। इसमें दिया हुआ है जो संख्या है वो मिश्र भिन्न में दी हुई है, हमें इसको किसमें बदलना है, भिन्न में बदलना है। यहाँ देखिए भिन्न में बदलने के लिए छः चौके चौबीस और अंश को हम जोड़ेंगे तो क्या होगा, चौबीस और पाँच उनतीस, उनतीस बटे छः ये लिख दिए। प्लस और माइनस का क्या होगा, माइनस, हमने चिन्ह भी बदल दिया, माइनस कर दिया। और यहाँ देखिए सात चौके अट्ठाईस और तीन कितने हो गए, इकतीस, इकतीस बटे चार कर दिया। यहाँ एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, बारह आएगा। यहाँ चौबीस भी लिया है, आंसर इससे कट जाएंगे ये, तो आंसर सही आएगा। ठीक है, इस प्रकार से हम इसको हल कर लेंगे। एलसीएम बारह किस प्रकार आया, देखिए छः और चार थे, इसका हम एलसीएम लेंगे। देखिए तो दो का हम भाग देंगे, वह संख्या सोचनी है जो दोनों संख्या में भाग चला जाए। दो तीन छः और दो दूनी चार। अब ऐसी कोई भी संख्या नहीं है कि इनका दोनों का भाग चला जाए, इनका हम गुणा करेंगे। दो तीन छः और छः दूनी बारह, क्या होगा, छः दूनी बारह। देखिए तो एलसीएम कितना आ गया, बारह। हम इनको हल करेंगे, उनतीस बटे छः ऋण इकतीस बटे चार। एलसीएम क्या आया, बारह आया। क्या आया, बारह। छः का हम इसमें भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, दो बार जाएगा। दो का हम ऊपर गुणा करेंगे तो उनतीस में हम दो का गुणा करेंगे तो कितना आएगा, ऋण की अंठावन आएगा। यहाँ चिन्ह लगाया ऋण का, सो हमने ऋण लगा दिया। चार का हम बारह में भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, तीन बार। तीन का हम ऊपर गुणा करेंगे तो तीन एकम तीन और तीन तिरका नौ, कितना होगा, तिरानवे होगा। कितना होगा, तिरानवे होगा। अब समान चिन्ह आ गए, समान चिन्हों में क्या होता है, समान चिन्हों में होता है जोड़ना। तो जोड़ दीजिए इनको, ऋण लगाया अपन ने, और आठ तीन कितने होंगे, ग्यारह, हासिल में आएगी एक, नौ और एक दस और पाँच पंद्रह, क्या होगा, पंद्रह ऋण की बटे में क्या होंगे, बारह। ये हमारा क्या होगा, ऋण इक्यावन बटे बारह। हम इनको जो हमने चौबीस मान के किया था उसको हमें काट देना है, तो हमारा उत्तर सही आ जाएगा। देखिए दो से कट जाएगा, दो से नीचे कटेगा तो बारह बार कटेगा, और दो से ऊपर काटेगा तो दो एकम दो बचे पाँच, दो एकम दो बार का एक सो गए दस, दो पंचे दस और दो एकम दो, आ गया वही संख्या ऋण के एक सौ इक्यावन बटे बारह। अब हम अगला प्रश्न है जो इनको हम हल करने की कोशिश करेंगे। देखिए तो प्रश्न है जो पहला, क्या दिया हुआ है? एक सात बटे दो मीटर लंबाई वाले कपड़े में से पाँच बटे तीन मीटर कपड़ा काटने पर कितना कपड़ा शेष बचेगा? सात बटे दो मीटर कपड़ा था, उसमें से हमने पाँच बटे तीन मीटर कपड़ा काट दिया, तो कितना कपड़ा बचेगा? हम इसको घटा देंगे। देखिए तो सात बटे दो है, इसमें से हम पाँच बटे तीन को घटाएंगे। अब दो और तीन का एलसीएम आएगा छः, हम इसको हल करेंगे। देखिए तो दो का हम छः में भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा? तीन बार जाएगा। तीन का हमें ऊपर गुणा करना है यहाँ पर, तो क्या आएगा? इक्कीस, सात तीन इक्कीस, हमने ये लिख दिया इक्कीस। अब इस संख्या देखिए जो अगली है इक्कीस तक आपको समझ में आ गया, जो तीस यहाँ देखिए, अब इसका तीन, हम तीन का छः में भाग देंगे, कितनी बार जाएगा? तीन का छः में भाग देंगे, तीन दूनी छः, दो बार जाएगा। दो का हमें इस इस वाले अंश में गुणा करना है तो दो पंचे दस हो जाएगा। चिन्ह ऋण लगाया क्योंकि यहाँ ऋण लगा था तो हमने ऋण लगा दिया। अब यहाँ देखिए आसमान चिन्हों में क्या होता है? घटाना। इक्कीस किसके हैं? धन की, और माइन ऋण के कितनी हैं? दस। तो बड़ी संख्या कौन सी है यहाँ? इक्कीस होगी बड़ी संख्या। बड़ी संख्या में से हम दस को घटा देंगे तो कितने बचेंगे? ग्यारह। चिन्ह कौन सा है बड़ी संख्या में? धन का, सो हमें धन लगा दिया। अब देखिए नीचे हर ज्यों का। अब हम देखेंगे क्वेश्चन क्रमांक दूसरा। क्वेश्चन क्रमांक दूसरा इसमें क्या दिया हुआ है? राधिका के घर से पोस्ट ऑफिस की जो दूरी है तीन बटे दो किलोमीटर है और पोस्ट ऑफिस से जो स्कूल की दूरी है सात बटे चार किलोमीटर है। यदि राधिका घर से पोस्ट ऑफिस जाए, पोस्ट ऑफिस होते हुए स्कूल जाए तो वह कितनी दूरी तय करेगी? इसके लिए हमें दोनों दूरी को क्या करना पड़ेगा? जोड़ना होगा। देखिए तो पोस्ट राधिका के घर से पोस्ट ऑफिस की दूरी है तीन बटे दो और पोस्ट ऑफिस से स्कूल की दूरी है सात बटे चार। हमें दोनों को जोड़ना है तो हमने चिन्ह लगाया प्लस का। जोड़िए तो लघुत्तम आएगा, कितना आएगा लघुत्तम यहाँ पर? दो और लग, दो का और चार का लघुत्तम आएगा चार। अब इसको हम हल करेंगे, दो का हम चार में भाग देंगे, कितनी बार जाएगा? दो बार। दो का चार में भाग देंगे दो बार जाएगा, दो का ऊपर गुणा करेंगे अंश में तो तीन दूनी छः यहाँ लिख दिया हमने। चार का हम चार में भाग देंगे एक बार जाएगा, एक के ऊपर गुणा वही संख्या सात लिख दिया। छः और सात इनको हम जोड़ेंगे क्या आएगा? छः और सात तेरह होंगे। नीचे की संख्या हर ज्यों का त्यों, तो तेरह बटे चार है जो किलोमीटर, यह इसकी कुल दूरी होगी। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक शेयर भी करें। ऐसे ही वर्कशीट को देखने के लिए हमारे प्लेलिस्ट में भी जाकर देख सकते हैं। अब हम अगले वीडियो में आगे की वर्कशीट हल करेंगे।